आप सब पढ़ने के लिए प्लेलिस्ट का यूज़ करें, वहाँ पे आपको लेटेस्ट वीडियोस मिल जाएंगी। Welcome to Humanities Honour Hai। Please like, share and subscribe. Welcome back everybody. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर थ्री, जिसका नाम है Politics of Planned Development. इस चैप्टर में हम इंडिया के फर्स्ट थ्री फाइव ईयर प्लान्स को स्टडी करेंगे। चैप्टर की स्टार्टिंग में बताया गया है कि उड़ीसा में आयरन ओर के बहुत ज़्यादा रिजर्व्स हैं, इसीलिए उड़ीसा की स्टेट गवर्नमेंट ने देश विदेश की काफ़ी सारी कंपनियों के साथ एमओयू साइन कर लिया था। एमओयू की फुल फॉर्म होती है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। बेसिकली ये एमओयू उड़ीसा की स्टेट गवर्नमेंट और कंपनीज के बीच में एक अग्रीमेंट था, जिसमें लिखा था कि अगर ये कंपनियां उड़ीसा में इन्वेस्टमेंट करके फैक्ट्रीज बनाएंगी तो ये उड़ीसा का आयरन ओर यूज़ कर सकती हैं। गवर्नमेंट ने ये एमओयू इसीलिए साइन किया था ताकि उड़ीसा के लोगों को और एम्प्लॉयमेंट मिल सके। इस एमओयू को साइन करने वाली कंपनी का नाम था POSCO। ये एक कोरियन कंपनी है। अब प्रॉब्लम ये थी कि आयरन ओर उड़ीसा के ट्राइबल एंड फॉरेस्ट एरियाज में मिलता था। इस आयरन ओर की माइनिंग करने के लिए ट्राइबल्स को उनके घरों से डिस्प्लेस करना पड़ता और इन्वायरमेंटलिस्ट के अकॉर्डिंग आयरन ओर की माइनिंग करने से इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन होगा। इन दोनों रीजंस की वजह से उड़ीसा के लोगों ने POSCO कंपनी के सामने प्रोटेस्ट करे। उड़ीसा के लोगों ने डिमांड करी कि ये एमओयू कैंसिल होना चाहिए। इस चीज़ से हमें ये पता लगता है कि सभी के लिए डेवलपमेंट का अलग मतलब होता है। फॉर एग्जाम्पल, एक ट्राइबल के लिए डेवलपमेंट होगी कि उसे अपने एरिया से डिस्प्लेस ना किया जाए। एक इन्वायरमेंटलिस्ट के लिए डेवलपमेंट होगी कि माइनिंग करके पॉल्यूशन ना करा जाए और पेड़ों को ना काटा जाए। वेयर एज गवर्नमेंट के लिए डेवलपमेंट का मतलब होता है कि बाहर से इन्वेस्टमेंट लाकर इंडस्ट्रीज़ बनाई जाए ताकि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल सके। आप क्लियरली देख सकते हो कि तीनों के लिए डेवलपमेंट का अलग मतलब है, लेकिन इन तीनों में से गवर्नमेंट के डिसीजन को माना जाएगा क्योंकि गवर्नमेंट पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव है। लोगों ने वोट करके गवर्नमेंट को चूज किया है, इसीलिए जो गवर्नमेंट का डिसीजन होगा वो सभी लोगों का डिसीजन माना जाएगा।
सभी लोग इस बात से अग्री करते हैं कि डेवलपमेंट से ये दो चीज़ें तो होनी चाहिए। नंबर वन, इकोनॉमिक ग्रोथ, मतलब कंट्री की जीडीपी इंक्रीज हो जाए, पॉवर्टी ख़त्म हो जाए, एटसेट्रा एटसेट्रा। और number two, socio economic justice, मतलब कंट्री की डेवलपमेंट होने से सभी को बेनिफिट होना चाहिए, फिर चाहे वो अमीर हो या गरीब। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है ideas of development. इस टॉपिक में बताया गया है कि आज के समय में हर कंट्री के लिए डेवलपमेंट का मतलब है कि वो वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरह मॉडर्न बन जाएं। डेवलपमेंट के बेसिस पर कंट्रीज़ को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया। Number one developed countries, number two developing countries and number three under developed countries. Independence के टाइम पर इंडिया के पास डेवलपमेंट के दो मॉडल्स थे। नंबर वन यूएसएसआर का socialist model and number two USA का लिबरल कैपिटलिस्ट मॉडल। इंडिपेंडेंस मिलने के बाद डेवलपमेंट करने के लिए इंडिया ने यूएसएसआर का सोशलिस्ट मॉडल अडॉप्ट किया, क्योंकि इस मॉडल को communist party of India, socialist party और नेहरू पसंद करते थे। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है planning Commission. मार्च 1950 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सिंपल रेजोल्यूशन पास करके planning Commission को बनाया था। सिंपल रेजोल्यूशन का मतलब होता है कि या तो राज्यसभा या फिर लोकसभा, इन दोनों में से किसी एक हाउस में आपको 50% से ज़्यादा वोट्स चाहिए। Planning Commission कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में planning Commission के बारे में कुछ नहीं लिखा है। Planning Commission का एडवाइसरी रोल है, मतलब ये सेंट्रल गवर्नमेंट को पॉलिसी बनाने के लिए काफ़ी सारी एडवाइसेस देती है और जब इन एडवाइसेस को यूनियन कैबिनेट अप्रूव कर देता है तब इन एडवाइसेस को इम्प्लीमेंट किया जाता है। यूनियन कैबिनेट का मतलब होता है इम्पॉर्टेंट मिनिस्टर्स, जैसे prime minister, home minister, defence minister, education minister, health minister, etcetera etcetera. Planning commission के चेयरमैन होते हैं प्राइम मिनिस्टर। I hope इस ड्राइंग से आपको ये याद रहेगा। कुछ समय बाद हमारे मिनिस्टर्स को महसूस हुआ कि एलपीजी के इस युग में, मतलब लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन के इस एरा में planning Commission इनएफिशिएंट हो गई है।
इसीलिए 15 अगस्त 2014 को prime minister Narendra Modi planning commission को अबॉलिश कर देते हैं, मतलब ख़त्म कर देते हैं, और फिर इस planning Commission की जगह पर NITI ayog को बनाया जाता है। NITI ayog की फुल फॉर्म है national institute for transforming India. NITI ayog को 1 जनवरी 2015 में बनाया गया था। NITI ayog को इंडिया का थिंक टैंक कहा जाता है। NITI ayog bottom up approach को फॉलो करती है ताकि ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को प्रमोट कर सके। हमारी कंट्री का फेडरल स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है। सबसे ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर स्टेट गवर्नमेंट और उसके बाद आती है local government. Bottom up approach की वजह से लोकल लेवल, स्टेट लेवल और सेंटर लेवल तीनों लेवल पर प्लान्स बनाए जाएंगे। NITI ayog का भी एडवाइसरी रोल है, मतलब ये प्लान्स एंड पॉलिसी बनाने के लिए गवर्नमेंट को काफ़ी सारी एडवाइसेस देता है। NITI ayog के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं प्राइम मिनिस्टर। इंडियन कॉन्टेक्स्ट में एक्स ऑफिशियो का मतलब है एक ऐसा इंसान जो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है। इंडिया का प्राइम मिनिस्टर होने की वजह से इस इंसान को NITI ayog का चेयरमैन बना दिया जाएगा। इन शॉर्ट, जो इंसान इंडिया का प्राइम मिनिस्टर होता है वो ऑटोमेटिकली NITI ayog का चेयरमैन भी बन जाता है। अब ये प्राइम मिनिस्टर NITI ayog के वाइस चेयरमैन को अपॉइंट करता है। NITI ayog के फर्स्ट वाइस चेयरमैन थे अरविंद पानागरिया, और आपको NITI ayog के करंट वाइस चेयरमैन का भी नाम याद रखना है। तो आप सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि इंडिया के वाइस चेयरमैन का क्या नाम है। आपकी बुक में एक बॉक्स है, उसमें दो तरह की आइडियोलॉजी बताई गई है। Number one left ideology, number two right ideology. Left ideology के लोगों का मानना है that government should control market, मतलब मार्केट में काफ़ी सारी पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज होनी चाहिए जो रीजनेबल रेट्स पर लोगों को सर्विसेज एंड प्रोडक्ट प्रोवाइड कर सके ताकि पुअर लोगों का अपलिफ्टमेंट हो। वेयर एज राइट आइडियोलॉजी के लोगों का मानना है कि फ्री मार्केट होनी चाहिए, मतलब सब कुछ डिमांड और सप्लाई के प्रिंसिपल से डिसाइड होना चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है Bombay Plan. इस प्लान को 1944 में बनाया गया था। इस प्लान में इंडिया के सभी बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट ने गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करी कि प्लीज़ इंडिया में प्लान्ड इकोनॉमी लाई जाए। चलो तो आज के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए keep studying, keep working hard. Tata, bye bye.